Hello guys, welcome back to the channel. कैसे आप लोग? I hope you guys are doing absolutely fine. एक क्वेश्चन सारे crypto इन्वेस्टर के माइंड में रहता है कि नेक्स्ट बुल रन कब आएगा, कब वो टाइम आएगा जब हम लोग क्रिप्टोज यहाँ पे सेल करेंगे मार्केट में, एंड कब वो टाइम आएगा जब हम अच्छा खासा प्रॉफिट निकालेंगे from the cryptocurrency market. क्योंकि अगर हम यहाँ पे लास्ट ईयर देखें इन दी crypto market, तो मार्केट में काफी ज्यादा फॉल देखने को मिला था। उसी के साथ साथ बहुत सारे होल्डर्स हैं जिन्होंने होल्ड थ्रू करे अपने क्रिप्टोज, उन्होंने सेल ऑफ नहीं करे मार्केट में, वो डरे नहीं एंड वो एकदम कॉन्फिडेंट थे कि they will be holding on to the cryptos जो उन्होंने परचेज करके रखे हुए हैं। बट आज के टाइम में काफी लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि when will the next bull run come. अब नेक्स्ट बुल रन कब आएगा उसके बारे में बात करने से पहले आपको एक डिस्क्लेमर और देना चाहते हैं कि कोई भी आदमी आके आपके कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ये बोले कि हमारा व्हाट्सएप नंबर है, तो उनसे बच के रहना, वो सारे के सारे स्कैमर्स हैं। किसी भी सोशल मीडिया से कभी भी हम आपसे कनेक्ट नहीं करते एंड किसी को भी आपने अपने crypto सेंड नहीं करने। किसी को अगर आपने अपने crypto सेंड करे तो समझ लीजिए वो crypto आपके हाथ से चले गए, वो कभी भी वापस नहीं आएंगे, कोई भी उनको रिकवर नहीं करवा पाएगा। जहां पे हम लोग बात करते हैं crypto market की, वहां पे एक क्वेश्चन हमेशा रहता है कि हम अपने क्रिप्टोज कब सेल करेंगे, कब मार्केट में एक बुल रन आएगा, कब हम अच्छा खासा प्रॉफिट निकालेंगे फ्रॉम दी मार्केट। अब बुल रन आने के लिए कुछ चीजें मार्केट में होनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। यस, आई एम श्योर काफी लोगों ने यहाँ पे bitcoin halving के बारे में सुना होगा। bitcoin halving एक ऐसा प्रोसेस रहता है जो चार साल में एक बार आता है cryptocurrency market में, एंड जब भी वो आया है हिस्टोरिकल चार्ट यही बताता है कि मार्केट में काफी अच्छा जंप हमें देखने को मिला है हिस्टोरिकली। बट क्या वो रिपीट होगा इस साल? एक बार देख लेते हैं प्रीवियस जब भी bitcoin halving हुई है तो मार्केट ने कैसे रिएक्ट करा। देख लेते हैं कि आगे जाके मार्केट क्या वैसे ही रिएक्ट करेगी एंड मार्केट में हम लोगों ने किस किस चीज के लिए प्रिपेयर्ड रहना चाहिए। जहां पे हम लोग यस सब लोग एक इवेंट देख रहे हैं और bitcoin halving, बट उसके अलावा भी काफी ज्यादा फैक्टर्स हैं जो ये डिसाइड करेंगे कि नेक्स्ट बुल रन जो है crypto market में कब आएगा। तो साइड में आप ये चार्ट देख सकते हो जहां पे बहुत इंटरेस्टिंगली बताया गया है regarding bitcoin halving and market कैसा बिहेव करती है आफ्टर दी bitcoin halving. अब एकदम bitcoin halving के बाद मार्केट में प्राइस शूट अप नहीं जाता है, मार्केट को टाइम चाहिए होता है, अराउंड सिक्स टू एट मंथ चाहिए होते हैं आफ्टर दी हाल्विंग, जहां पे मार्केट अच्छे खासे रिजल्ट दे। बट अगर हम हिस्टोरिकल चार्ट की यहाँ पे बात करें तो आप साइड में देख सकते हो यहाँ पे, यहाँ पे जो bitcoin halving बताई है वो बताई है 2012 से। 2012 में यहाँ पे जहां पे हाल्विंग हुई उसी के बाद 2014 तक हमें एक नया टॉप देखने को मिला। उसके बाद 2014 से 15 तक मार्केट जो है वो नीचे आई बिकॉज काफी लोग यहाँ पे प्रॉफिट निकालते हैं। अगेन फ्रॉम 2015 टू 16, 16 जहां पे bitcoin halving थी, लोग आए, नए investors आए एंड मार्केट में थोड़ा बहुत अप ट्रेंड देखने को मिला। What happened in 2016? 16 में अगेन एक bitcoin halving हुई, पोस्ट bitcoin halving अगेन एक टॉप बनाया bitcoin एंड बाकी के altcoins ने, जो कि बनाया अराउंड 2018।
वहां पे काफी लोगों ने अगेन प्रॉफिट निकाला एंड 2018 के बाद मार्केट वापस नीचे की तरफ स्लाइड होनी शुरू हुई। What happened in 2019? 19 में अगेन कुछ investors आए बिकॉज यहाँ पे लोगों को पता है regarding bitcoin halving and they started to invest. यहाँ पे अगर हम देखें अगेन 2020 में जहां पे bitcoin halving हुई, 2021 में मार्केट काफी ऊपर चली गई एंड वो सारी चीजें हमने अपनी आंखों से देखी। What happened in 2022 हम सबको पता है, मार्केट जो है वो पूरी तरह क्रैश हुई, not only because of the effect of bitcoin halving but also because of macro economic conditions. Macro economic conditions यहाँ पे सही नहीं थे। 2022 में मार्केट काफी अच्छे से फॉल हुई। अब 2023 में हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जिस साल में हम लोग बैठे, साल का शुरुआत तो बहुत ही अच्छी रही, जहां पे हम लोगों ने देखा काफी क्रिप्टोज, काफी altcoins काफी अच्छी रैली करे। Bitcoin डोमिनेंस भी हमने देखा, Bitcoin जो है काफी ऊपर गया, coming from 15,500 levels to currently sitting at 28,000 level. काफी अच्छा यहाँ पे परफॉर्म करा Bitcoin ने। But by the end of 2023 I am expecting बहुत सारे investors जो है वो वापस आएंगे in the crypto market, because आज के टाइम में सब लोगों को पता है about this major event in cryptocurrency जिसका नाम है bitcoin halving. सब लोग जानते हैं 2024 में यहाँ पे bitcoin halving होगी, अप्रैल के आसपास यहाँ पे bitcoin halving होगी एंड उससे पहले लोग चाहेंगे to invest in the crypto market. काफी लोग यहाँ पे वेट भी कर रहे हैं, काफी ऐसे नए कमर्स हैं इन दी crypto market जो लोग वेट कर रहे हैं कि मार्केट एक बार ऊपर की तरफ जाना स्टार्ट हो एंड तब हम लोग परचेज करेंगे, विच इज कॉल्ड फोमो, जिसके बारे में हम लोगों ने काफी बार बात करी है। बट जो पुराने investors हैं, जिन लोगों को पता है कि मार्केट कैसी रिएक्ट करती है, वो लोग 2022 से मार्केट में इन्वेस्ट करते जा रहे हैं। दे नो कि यहाँ पे जो ट्रेंड चलता है bitcoin halving का, हिस्टोरिकल चार्ट यही बताता है कि 2024 के एंड में या 2025 में हम लोगों को अगेन एक टॉप देखने को मिल सकता है। That is what the historical chart says. क्या होगा नहीं होगा, अब वो चीजें कुछ और फैक्टर्स में भी डिपेंड करती हैं। सबसे पहला फैक्टर यहाँ पे जो सब लोग बात कर रहे हैं about the macro economic condition, जहां पे हम लोग देख रहे हैं इन्फ्लेशन जो है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा। यस, स्लोली एंड स्टेडिली वो कम हो रहा है, बट उतना कम नहीं हो रहा है जितना हम लोग चाहें या एफओएमसी चाहे, जिसकी वजह से इंटरेस्ट रेट जो है वो इंक्रीज होते जा रहे हैं। टिल द टाइम अगर यहाँ पे bitcoin halving होती है, वहां तक अगर इंटरेस्ट रेट जो है वो रिड्यूस होते हैं तो यस, लोगों के पास पैसा होगा to invest in the market. लोगों के पास पैसा होगा तो वो इन्वेस्ट करेंगे, इन्वेस्ट करेंगे in different stocks, share market में भी करेंगे, रियल स्टेट में भी करेंगे एंड कुछ क्रिप्टोज में भी करेंगे। And that is the major point यहाँ पे। तभी हम लोग यहाँ पे 2022 में entirely we were looking into कि क्या चल रहा है मैक्रो इकोनॉमिक कंडीशंस, क्या इन्फ्लेशन कितना बढ़ रहा है, क्या यहाँ पे इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो रहे हैं। आज के टाइम में वो एक इंपॉर्टेंट फैक्टर हो जाता है। जहां पे हमने उसके इफेक्ट्स देखे इन 2022, we can not just ignore it. हम लोगों को पता है यहाँ पे इंटरेस्ट रेट काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। द सेकंड फोरमोस्ट थिंग जो हमें यहाँ पे देखने को मिल सकता है is the adoption of crypto market. हम लोगों को पता है यहाँ पे रेगुलेशंस के ऊपर काफी कंट्रीज जो है वो बात कर रही है। अडॉप्शन कितनी होती है, कितने लोग आते हैं, वो सारी चीजें यहाँ पे देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। We can not just look into कि जो पुराने investors हैं वही वापस आ जाए in the crypto market. Yes, उसी के साथ साथ नए investors भी आएंगे, नई कंट्रीज जो है वो ओपन अप होंगी for the businesses of crypto.
क्या वो होगा, नहीं होगा? Yes, that is a thing जो आज के टाइम में भी कंफ्यूजन में चल रहा है। The third most important thing जो होनी चाहिए in the crypto market to see the bull run, to see Bitcoin touching its new all time high, to see altcoins touching their new all time high, is ending of the scams. हम लोगों ने यहाँ पे देखा लूना का फॉल, हम लोगों ने यहाँ पे देखा एफटीएक्स का फॉल, एंड ये दो फॉल ऐसे थे जिन्होंने काफी लोगों को हिला के रख दिया, बिकॉज ये दोनों के दोनों एक crypto एक एक्सचेंज जो आते थे वो आते थे, थे इन दी टॉप नीश, जहां पे हम लोग बोलते हैं कि टॉप 50 क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करो, टॉप 20 क्रिप्टोज में इन्वेस्ट करो। Luna was there in top 50। FTX की बात करें तो सेकंड बिगेस्ट crypto एक्सचेंज था, उसका खुद का टोकन यहाँ पे काफी अच्छा काम कर रहा था, बट यहाँ पे जब ये दोनों फॉल हुए काफी लोगों की इन्वेस्टमेंट जो है वो जीरो हो गई। लूना में काफी लोग थे जिन्होंने खाली लूना परचेज कर रखा था and their investment seriously broke down to zero. FTX जिन लोग यूज कर रहे थे एंड एक्सचेंजेस में अपने क्रिप्टोज रख रहे थे, जब एफटीएक्स बंद हुआ आज के टाइम में they are scared to enter again into the crypto market. Imagine करो आपने पूरा पोर्टफोलियो तैयार कर रखा है, किसी एक्सचेंज में रख रखा है, सडनली वो एक्सचेंज बंद हो जाता है, विड्रॉल्स बंद कर देता है, आप लोग क्या करोगे? तभी हम बोलते हैं यहाँ पे दो चीजें करनी बहुत ज्यादा जरूरी है। फर्स्ट इज डाइवर्सिफिकेशन, हमेशा डाइवर्सिफाई करो अपनी इन्वेस्टमेंट crypto market में भी, एक ही crypto के पीछे मत भागो, बहुत सारे क्रिप्टोज मार्केट में है, रिसर्च करो, देखो कौन सा crypto आपको अच्छा लगता है, जो क्रिप्टोज आपको अच्छे लगते हैं वो परचेज करके अपने पास रख लो। एटलीस्ट 5 से 10 crypto अलग-अलग में आपकी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, and not only according to the crypto but also according to the category. जहां पे हम लोग बात करते हैं मेटावर्स की, smart contract platform, play to earn, AI, ये बहुत सारी कैटेगरीज हैं cryptocurrency market में। आप लोग जाके इनको चेकआउट कर सकते हो, इन कॉइनजेको या सीएमसी, जो भी आपको अच्छा लगता है। उसी के साथ साथ हम लोग हमेशा बात करते हैं कि अपने क्रिप्टोज आपने सेफली स्टोर करके रखने। इमेजिन करो कि बुल रन आया मार्केट में, बट आपने उस एक्सचेंज में crypto रख रखे हैं जो आपको विड्रॉ ही नहीं करने दे रहा। आप लोग क्या करेंगे? या वो एक्सचेंज जो है वो बंद हो गया, तब आप लोग क्या करेंगे? You will be left nowhere. आप लोग क्रिप्टोज बेच ही नहीं पाओगे, खाली वो crypto आपके पेपर में होंगे जहां पे आपने नोट डाउन करके रख रखा है कि कितने एक्सआरपी, कितने कार्डानो, कितने bitcoin, कितने ethereum आपने परचेज कर रखे हैं। You can not sell it. इसलिए हमेशा बोलते हैं अपने क्रिप्टोज अपने वॉलेट में रखें, ना कि एक्सचेंजेस में। एक्सचेंजेस में crypto रखना इजी होता है, तो आसान होता है कि हमने एक्सचेंजेस में परचेज करे थे, वहीं पे हमारे crypto रखें, वहीं पे हमने स्टेक करके रख दिए। बट हमेशा अपने क्रिप्टोज अपने वॉलेट में रखो। 2 मिनट का काम है, उससे ज्यादा काम नहीं है, बट एटलीस्ट आपके क्रिप्टोज आपके पास रहेंगे, सेफ रहेंगे, सिक्योर रहेंगे, ताकि नेक्स्ट बुल रन में आप उनको बेच के अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सको। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो यहाँ पे इंप्रूव होने पड़ेंगे for the next bull run to come into the market. But फिलहाल अगर बात करें हिस्टोरिकल चार्ट की, तो bitcoin halving एक ऐसा इवेंट जरूर है जो सारे crypto इन्वेस्टर देखते हैं। क्या इस टाइम जो नेक्स्ट bitcoin halving है तब आप लोगों को क्या लगता है, क्या bitcoin अपना नया ऑल टाइम हाई बनाएगा, क्या altcoins अपना नया ऑल टाइम हाई बनाएंगे? यस, डेफिनेटली 2024 में जहां पे हम लोग bitcoin halving देखते हैं, तो 2024 से पहले भी 2023 में काफी इन्वेस्टर जो है वो आना पसंद करेंगे in the market because they know this event about bitcoin halving.
एंड उसके बाद भी यहाँ पे लोग आएंगे, उसके बाद भी लोग आएंगे बिकॉज एक फेयर होता है, फेयर होता है कि आप मेरे से ज्यादा पैसे कैसे कमा सकते हो, ये crypto कैसे ऊपर जा रहा है, इसको कहते हैं फियर ऑफ मिसिंग आउट। उसकी वजह से काफी रिटेल investors आएंगे। आज के टाइम में भी काफी वेल जो है वो परचेजेस कर रहे हैं because they trust bitcoin halving. आप लोगों को क्या लगता है, क्या next bitcoin halving के बाद BTC अपना ऑल टाइम हाई नया बनाएगा? क्या बाकी के altcoins अपना नया ऑल टाइम हाई बनाएंगे? एंड क्या जो crypto investors हैं वो अच्छा खासा पैसा कमाएंगे फ्रॉम द crypto market? आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो अपने व्यूज। हम लोगों के व्यूज के अकॉर्डिंगली हम लोग अगर हिस्टोरिकल चार्ट देखें तो हमें तो यही लगता है कि bitcoin halving जहां पे होगी तब तक अगर इंटरेस्ट रेट कंट्रोल में आते हैं, यहाँ पे कोई और नया स्कैम सामने नहीं आता, तो हम लोग डेफिनेटली BTC एंड बाकी के altcoins में एक नया ऑल टाइम हाई देख सकते हैं। विद दैट सेड गाइस, आज का वीडियो करते हैं पे एंड। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, शेयर कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। Thank you so much for watching our channel. See you next time. Okay, bye bye.